हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2021 से 2024 होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पोयम आंसर राइटिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करेंगे। आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों पेपर सिक्स और पेपर सेवन इन दोनों पेपर मिला करके आपको ढेरों पोएम पढ़ना होगा और पोएम से दो प्रकार का सवाल आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन और एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन। आज की इस वीडियो में हम लोग लॉन्ग क्वेश्चन को बढ़िया से कवर करेंगे। आप सभी थोड़ा ध्यान से इस वीडियो को कवर कीजिएगा। दोस्तों पेपर सिक्स और सेवन में लॉन्ग क्वेश्चन जो आएंगे पोएम सेक्शन से, इसके लिए आप लोग कई तरीके से आंसर दे सकते हो, लेकिन जो मैं यहाँ पे आप सभी के बीच एक स्ट्रेटजी शेयर करने जा रहा हूँ, आप इसको अगर फॉलो करते हुए आंसर लिखोगे तो फिर डेफिनेटली आपको दूसरे स्टूडेंट से बेहतर मार्क्स मिलेगा, क्योंकि आंसर लिखने के कई तरीके होते हैं और उनमें से एक बेहतर होते हैं, वही बेहतर तरीका मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। दोस्तों आप पोएम का जब भी आंसर लिखना, कम से कम चार पॉइंट्स के अंदर आंसर जरूर देना। पहले पॉइंट्स में आप सभी उस स्पेसिफिक पोएम के राइटर के बारे में बताओगे, बेसिक इंफॉर्मेशन पहले पॉइंट्स के अंदर। दूसरे पॉइंट्स में आप पोएम के इंट्रोडक्शन को डील करोगे। तीसरे पॉइंट्स के अंदर आप सभी पोएम के समरी यानी स्टोरी को डील करोगे और लास्ट में आप पोएम का कंक्लूजन लिखोगे। यही चार पॉइंट्स आप सभी को बढ़िया से लिखना है। मान लीजिए कोई पोएम है और उस पोएम का कोई स्पेसिफिक राइटर है, तो सबसे पहले आप उस राइटर के बारे में लिखोगे कि इसका नाम क्या है, जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुआ, कितने ईस्वी में जन्म और कितने ईस्वी में मृत्यु हुआ, कौन-कौन से फेमस वर्क्स उन्होंने लिखा। इस प्रकार से बेसिक इंफॉर्मेशन आप पोएट्स के बारे में लिखोगे पहले पॉइंट्स के अंदर। फिर दूसरा पॉइंट्स आ जाता है इंट्रोडक्शन का। इंट्रोडक्शन में आप जनरली पाँच से छः लाइन ही लिखना और बेसिक चीज़ लिखना, यानी पोएम के बारे में इंट्रोडक्शन लिखना कि पोएम का नाम क्या है, किसके द्वारा लिखा गया है, कितने ईस्वी में लिखा गया, इस पोएम का टाइटल क्या है, थीम क्या है और मेन इसका स्टोरी क्या है, उसको आप आ, कम शब्द में बताइए। तो पाँच से छः लाइन में आप इंट्रोडक्शन लिखिए। फिर तीसरे पॉइंट्स में आप पोएम का स्टोरी लिखो, पोएम का समरी क्या है, इसको बढ़िया से दो पेज के अंदर लिखोगे तीसरा पॉइंट्स को, और लास्ट में पोएम का जो कंक्लूजन है वो दोगे। यही चार पॉइंट्स लिखना है। और इन चार पॉइंट्स में एक चीज़ याद रखिएगा, जहाँ पे आपको लगे कि डायग्राम आ सकता है या फिर कोई छोटा सा आ, आ, चार्ट वगैरह बन सकता है, तो आप चूकिएगा मत। और ये डायग्राम अबाउट पोएट, कंक्लूजन और इंट्रोडक्शन में नहीं पड़ेगा, चार्ट वगैरह या फिर डायग्राम आपको जो है ना ये समरी में ही पड़ेगा। बाद बाकी जहाँ पे भी आपको लगे कि यहाँ पे कॉमा आ सकता है तो कॉमा वहाँ पे क्रिएट कीजिए, इन्वर्टेड कॉमा आ सकता है तो वो दीजिए, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है तो उसको अंडरलाइन कर दीजिए। तो ये सब बेसिक चीज़ है लेकिन आपको बेहतर मार्क्स दिलाएगा। और इन सब के अलावा English ऑनर्स का पेपर है तो हैंडराइटिंग बेहतर ज़रूर होना चाहिए, तो हैंडराइटिंग के साथ खिलवाड़ मत कीजिएगा। ये सारा पॉइंट्स तो मेंशन कीजिएगा ही आंसर, आंसर के अंदर, इसके अलावा इन पॉइंट्स को भी इग्नोर मत कीजिएगा। इन दोनों चीज़ को अगर आप वहाँ पे क्रिएट करोगे आंसर में, फिर आपका आंसर यूनिक माना जाएगा और दूसरे स्टूडेंट से बहुत अच्छा मार्क्स आपको मिलेगा। स्टूडेंट्स का मानना होता है कि यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशन में जितने पेज में आंसर लिखोगे उतने अधिक मार्क्स मिलेगा, लेकिन ये एक मिथ है। मैं तो कहूँगा थोड़ा कम ही पेज में लिखो लेकिन कंटेंट बेहतर लिख करके आइए, आपको अच्छा मार्क्स ज़रूर मिलेगा। ज़रूरी नहीं है दस मार्क्स वाले क्वेश्चन के लिए आप दस पेज लिखो, आप तीन से चार पेज ही लिख करके आओ ना, लेकिन बेहतर कंटेंट लिख के आओ, बेहतर हैंडराइटिंग लिख करके आओ, डायग्राम बना करके आओ, वहाँ पे राइटर के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन लिखिए, इंट्रोडक्शन लिखिए, कंक्लूजन लिखिए, बहुत अच्छा मार्क्स आपको मिलेगा। तो इसीलिए पोएम के लिए आप लोग ये स्ट्रेटजी को फॉलो कीजिएगा। इन चार पॉइंट्स के अंदर आप अपना आंसर लिखिएगा और इन चारों पॉइंट्स के अंदर इन चीज़ों को जरूर क्रिएट कीजिएगा। बेहतर handwriting, comma, inverted comma, underline, chart, ये सब जरूर कीजिएगा। और आंसर थोड़ा इंप्रेसिव बनाना चाहिए, बनाना चाहिए आपको, और इम्प्रेसिव तभी बनेगा जब आप इन बेसिक चीज़ों को कवर करोगे वहाँ पे। तो आप सभी इसी प्रकार से आंसर क्रिएट कीजिएगा। बाद बाकी अभी फ़िलहाल हम लोग पार्ट थर्ड सेशन इक्कीस से चौबीस के लिए एक ऑनलाइन बैच प्रिपेयर किए हैं, वो अभी चल भी रही है। तो आप सभी अगर चाहो तो घर बैठे हमारे साथ जुड़ करके बढ़िया से तैयारी कर सकते हो। बैच में मैं आपको चारों ऑनर्स पेपर का बढ़िया से तैयारी भी करा दूंगा, रिवीजन भी करवा दूंगा और हर एक नोट्स भी आपको शेयर कर दूंगा। ये जो पोएम के लिए मैं आपको स्ट्रेटजी बताया हूँ और मैं जो आपको पोएम के लिए कंटेंट दूंगा वो कंटेंट इसी पैटर्न पे होंगे। तो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन इक्कीस से चौबीस और यूनिवर्सिटी का नाम जरूर मेंशन कर दीजिएगा। Thank you so much everyone.